पास्ता तो आपको हर एक गली के नुकड़ पर मिल जाएगा मगर क्या आपने कभी विराट कोली के रेस्टोरेंट का पास्ता खाया है तो बिना किस देरी के वीडियो शूरू करते हैं आपको दिखाते हैं विराट कोली के रेस्टोरेंट का पास्ता कैसे तयार करा जाता है और क्या है इसमें ऐसा काश कि आज कर इंस्टाग्राम पे चाया हुआ है तो चली मेरे साथ आपको भी चुकाते हुए पास्ता का सुआद तो आज हम आये वन इट कम्यून और यहाँ पे मैंने ओरडर किया था इनका सबसे फेमस चीज वील पास्ता मातर दस मिनट के ओरडर करते हैं यहाँ पे मेरे सामने आगे थे चलती फिरती किचन जिसमें बहेरे सबसे पहले गैस जड़ाई उसके उपर रखा पैन और उसमें डाल दी गए वाइट साथ इस साथ को कुछ मसाले, चीज, मैदा और दूट से बनाए गया था अब यह जो आप चलनी देख रहे हैं इसी में पास्ता को उबाला जाएगा और आप देख सकते हैं यह जो पास्ता यहाँ पे लिया गया यह चौमिन या कहलो स्पैगेटी पास्ता है जिसको उबाने के लिए भी यह ने रख दिया था मैं आपको बता दूँ यहाँ पे कोई भी पास्ता की चौइस नहीं मिलती है और यह वाला जो पास्ता था यह करीब करीब साथ सूर रपी का था और यह मेरी जिंगी का सबसे महंगा पास्ता मेंने ट्राय करा था अब सोचो आप लोगों के लिए क्या क्या नी करना पड़ता और दूसरी और जो है यह जो है यह है में जीज यह है चीज ली जिसको सबसे पहले इस मशीन द्वारा गरम करा जा रहा है ताकि चीज को पिगलाया जा सके मैं आपको बता दूँ यहां पर हाईजीन में मैं ने दूनी 10 आउट और 5 क्योंकि यह देखिए वेज नौन में दोनों में यह इसे द्वाया नहीं है इसी में बार बार पास्ता बनाते रहते तो मेरे साब से थोड़ा अनहाईजिनिक है अब जिसमें सारे के सारे पास्ता क कि भीया ने इसे बहुत देर तक घुमाया करीब करीब पांच मिनटा घुमाने के बाद भीया ने का पास्ता हो चुक है तयार यह सुनके मैं थोड़ी से हैरान हुई पर में को लगा क्या पता स्वाद बहुती बढ़िया हो तब इतना भेंगा है और लोग इतनी तारीफ कर लेने वाला भी है मैट, हैरी, हपसी तो अपे भीया ने पास्ता को डाल दिया और उसके बाद यहांपे रिकों लगरा था बहुत कम है मगर यह बहुत कम नहीं था एक जे ने के लिए सपेशियंट था मैं यह तो जरूर कहूंगी और सारे के सारे पास्ता को डालने tomarar और ऐसे ही दिया जाएगा